नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 30 सितंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, कृष्ण पक्ष की नौवीं तिथि है। आज का जो नक्षत्र है वह पुनर्वसु है, योग परिघ है। दिन का जो करण है वह तैतिल है और जो रात का जो करण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट से लेकर दस बजकर सैंतालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से लेकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट से लेकर तीन बजकर सोलह मिनट तक और यमगंड काल शुरुआत होगा सुबह छः बजकर अठारह मिनट से लेकर सात बजकर सैंतालीस मिनट तक। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम शुरुआत नहीं करना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण करेगा और शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद यह चंद्रमा कर्क राशि में भ्रमण करेगा। आज के दिन के जो योग है उसमें जो चंद्रमा है यह चंद्रमा बुध के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार यह चंद्रमा शुक्र और नेपच्यून के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज के दिन शुक्र और गुरु का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा बुध के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपका बिजी डे साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप आज हाथ में ले सकते हो, वो अच्छे तरीके से पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज के दिन आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं, उसके ऊपर ज़रूर काम कीजिए। उसी प्रकार अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। पैसे के मामलात में भी आज आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। तो दिन आपके लिए कुल मिला के काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी होगा। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। ये चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ और आपके दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप जॉबलेस हो तो आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी होगा। आपको जॉब मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। जॉब के बारे में आज आपका घूमना फिरना भी हो सकता है, जो कि सकारात्मक रूप से पॉजिटिव आपको रिजल्ट देगा। शाम के बाद का जो समय है उसमें छोटी मोटी बातों को लेकर स्ट्रेस वगैरह आ सकता है। आपके अनएक्सपेक्टेड स्पेंडिंग जो है, खर्चे हैं, वो होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके भाग्य भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में खुद के सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित शुक्र के साथ और आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। खास कर कर अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन जो भी आपको इंट्यूशन आपके ट्रेडिंग के मामले में आते हैं उसके ऊपर ज़रूर काम कीजिए, क्योंकि वो पॉजिटिव होते हुए नजर आएंगे। रिलेशनशिप के मामले में भी अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर आप में और आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति हैं उनमें काफ़ी अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप नया रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। कुछ नए इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन अगर आपके सामने आते हैं उसके ऊपर भी ज़रूर काम करना, आगे जाकर उससे आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने के भी संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके अष्टम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तू तू मैं मैं हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद ये चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है सामान्य रूप से आपको आपके जो घर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। कुछ नए इंट्यूशंस वगैरह आपको आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। अगर आप धार्मिक मार्ग या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो आपको कुछ अच्छी बातें भी सूझ सकती हैं जो कि भविष्य में जाके आपके लिए काफ़ी शुभ फलदायी साबित होगी। कुल मिला के देखा जाए तो आज के दिन आपको किसी प्रकार का लाभ तो नहीं होगा, लेकिन मन शांति काफ़ी अच्छी मिल सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा भी नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए थोड़ा घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। खास करके आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उनसे मतलब आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको कुछ अच्छे लाभ या फिर सलाह आज के दिन मिल सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ और आपके षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिल सकते हैं। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर आप जो भी प्लान या फिर सुझाव दोगे वो सही साबित होते हुए नजर नजर आएंगे। आपके जो अंदाज होंगे वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। जो कन्या राशि की व्यक्ति जॉबलेस है उनको जॉब मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आज के दिन आपको प्रत्यक्ष लाभ वगैरह मिलने की भी संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित चंद्रमा के साथ आपके द्वितीय भाव का जो गुरु है बुध है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो मित्र परिवार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते हैं, उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के लाभ भाव में भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शुक्र और आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ है चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोणी योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसमें अगर आप नए प्रयोग करना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हो तो वो आज के दिन कर सकते हो। उससे आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो अंदाज है वह सही साबित होते हुए नजर आएंगे। अगर कोई नई आपका जो करियर उसके बारे में नया कोई मोड़ है, नई कोई शुरुआत अगर आप करना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद आपके भाग्य भाव का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है थोड़ा सा आपको स्ट्रेस दे सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आपको कोई ट्रैवलिंग करनी है तो हो सके तो उसे टाल दिया जाए तो आपके लिए अच्छा साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित शुक्र के साथ और आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी, आपकी जो केमिस्ट्री है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनसे दिए गए सलाह पर अगर आप काम करते हो तो भविष्य में जाकर आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद आपके अष्टम भाव का जो चंद्रमा है यह आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है, आपकी जो तबीयत रहेगी, आपकी जो स्वास्थ्य होगा, उसमें थोड़ा सा बिगाड़ आने की संभावना लग रही है। बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके तृतीय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ पैसों के मामले को लेकर छोटे मोटे प्रॉब्लम या फिर दिक्कतें आ सकती है। बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके लाभ भाव में स्थित शुक्र के साथ और आपके तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ है चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो धनु राशि के व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उन्हें आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी होगा। कुछ अच्छे जॉब अपॉर्चुनिटी वगैरह आपको आने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आपके लाभ भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके द्वितीय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपके मित्र परिवार है उसमें खास करके जो महिला वर्ग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में ये बात होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि।
मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ केंद्र योग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ और आपके द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उस वहाँ पर के जो परिस्थितियाँ हैं वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से देखी जाएगी। अगर आप जॉब चेंज करना चाहते हो तो आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा होगा। उसी प्रकार जो जॉबलेस है उनके भी आज के दिन कुछ अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी आ सकती है। तो आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी होगा। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज का दिन बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। शाम के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा सा खुद के सेहत के ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित शुक्र के साथ और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ है चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। अगर आप जॉबलेस हो तो आपको जॉब मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। जॉब के आपका जो भी कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आज आपको काफ़ी अच्छी सहायता मिल सकती है। आपके जो घर के लोग होंगे उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आपने कुछ नया सोचा है आपके करियर के मामले में तो उसके संदर्भ में भी कुछ अच्छी बातें उभर कर सामने आ सकती है। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके व्यय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो लोग होंगे, खास करके जो महिला वर्ग होंगे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ और आपके व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आप बहुत ज़्यादा बिजी साबित हो सकते हैं, बिजी डे हो सकता है। जो भी आपके ट्रैवलिंग के रिलेटेड काम है वो आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। डॉक्यूमेंटेशन के बारे में, कमिटमेंट के बारे में, प्रोमिसेस के बारे में जो भी बातें हैं, काम है, वो भी आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। वो काफ़ी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए नजर आएंगे। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की भी संभावना आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। शाम सात बजकर पाँच मिनट के बाद ये चतुर्थ भाव का जो चंद्रमा है ये चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और आप में आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ शाम के बाद के समय छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके लाभ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो यहाँ पर दो तीन बातें समझ लेनी ज़्यादा आवश्यक होगी। पहली सबसे महत्वपूर्ण बात, आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के ट्रैवल से रिलेटेड कोई महत्वपूर्ण काम नहीं करना और सबसे महत्वपूर्ण बात, खुद के सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा।
तो दोस्तों, ये था दिनांक 30 सितंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।